किता असलामवालईकूंभ ने हूँ सबा और आप तेख रहें किचन विच सबा आज वारे किचन में बन रहे हैं दूद वाली शर्वत महरम स्पेशल दूद वाली शर्वत बनाएंगे आज हम यहां मैंने चे किलो दूद लिया है दूद को मैंने अच्छे से बॉयल कर दिया यहां मैंने रंगीन सवया लिए हाफ पैकेट लिए यहां पर यहां पर डिफरेंट कलर की जैली जैली यह ग्रीन जैली है और यह रेट कलर की जैली है जैली मैंने बरा ली थी पहरे यह अब मैं जैली को फ्रिज में रखते हूंगी और फिर हम शर्बल बनाना स्टार्ट करते हैं यहां बूद में सबसे पहले में चीनी डाल दूँगी यहां चीनी को दूद में अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि चीनी का जो दौने वो खतम हो जाए अब इसमें में रूफजा डाल दूंगी तक्रीबन दो कप डालेंगे हम इसमें रूफजा चीनी को मैरे अच्छे से दूद में मिक्स कर लिया था इसमें तुक्मरलगा डाल देंगे और इसमें अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे यहां जैलीस हमारी बिल्कुल सेट होगी है अच्छे से अब जैलीस को कट कर लेंगे हुआ एंड़ डाल है हम शर्वत में जैल डाल के हम शर्वत में तौसर नहीं झाल झाल जरी डाल देंगे इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे पिस्ता बदाम डाल देंगे जैती हो बाल देंगे कर दो बदाम डाल देंगे इसमें यहां शर्वत हमारी रेडि हो गई है बहुत मज़े की बनती है यह शर्वत आप अब अब हुआ झाल झाल शर्पत को एक जग पे डाल देंगे फाइनली शर्पत हमारा रेडी हो चुका है यह देख सकते हैं आप यह दूद और जैली वाला शर्पत बहुत मज़े का होता है अगर आपको मेरी यह रेसेपी अच्छी लगी तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो में आला हाफिज